Family Guru. साकार करें सपने अपने।
चलिए सावन का पहला महा उपाय जान लेते हैं। क्या लंबे समय से कोई मनोकामना पूरी नहीं हो रही है? तो सावन के किसी भी सोमवार के दिन व्रत रखें और सच्चे मन से भगवान शिव की पूजा अर्चना करें। अगर आप ये करेंगे तो आपकी इच्छा जरूर पूरी होगी। अब जल्दी से आपको सावन के सोमवार का दूसरा महा उपाय बताती हूँ। क्या लंबे समय से दर्द से राहत नहीं मिल रही है? डॉक्टर से सलाह लेने के साथ साथ आप ये उपाय कर सकते हैं। सावन में भगवान शिव के मंदिर में जाकर शिवलिंग का दूध और काले तिल से अभिषेक करें, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा कीजिएगा, बाकी दूध किसी गरीब को दान कीजिएगा। देखिएगा कैसे बात बनती है। चलिए सावन के सोमवार का तीसरा महा उपाय क्या है, अब आपको ये बताने का वक्त हो गया है। क्या परीक्षा में सफलता नहीं मिल रही है आपको? ऐसे में मन लगाकर मेहनत करें। इसके अलावा शक्कर मिले हुए थोड़े से मीठे दूध को शिवलिंग पर अभिषेक करें। ये उपाय अगर आप कल कर लेते हैं तो देखिए आपकी इच्छा कैसे पूरी होती है। शो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले सावन के सोमवार का चौथा महा उपाय सुनिए। क्या मन में पाप का बोध हो रहा है, किसी बात को लेकर गिल्टी फील करते हैं? तो सावन के पांचवें सोमवार शिवलिंग पर थोड़ी सी भांग चढ़ानी है। इसे धीरे धीरे आपको अपने गिल्ट से मुक्ति मिलेगी। Astro Special का टाइम हो गया है। आपको कल के रक्षाबंधन से जुड़ी खास एस्ट्रो टिप देती हूँ, बहुत काम आएगी। ये वो खास चीज है जो मुझसे सीधा आप तक पहुंचती है। ये इन्फॉर्मेशन आपको कहीं और नहीं मिलेगी। देखिए, भाई बहन का रिश्ता अच्छा है, इसके बीच में एक जरूरी कड़ी है, वो है भाभी, जिसे आप भूल नहीं सकते। अगर किसी भी बहन का रिश्ता अपनी भाभी से अच्छा है तो भाई से खराब होने के चांसेस ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल हो जाते हैं। तो बहनें कल ऐसा क्या करें कि भाभियां आपकी दीवानी रहे, आपकी और भाई के बीच अड़चन ना बने, इसके लिए ध्यान से सुनिए। दो बातें। सबसे पहले, जब आप अपनी भाभी के लिए कुछ लेकर जा रही हैं तो अपने भाई के साथ साथ भाभी के लिए गिफ्ट जरूर लेकर जाएं। अब इस गिफ्ट में क्या खास बात करें हम? इस गिफ्ट में एक खास बात करनी है, इसका जो रैपिंग पेपर होगा ये गोल्डन कलर का होगा। दूसरी जरूरी बात, अपनी भाभी की जूठी चीज या अपने मुंह से आधा तोड़ा हुआ मीठा अपनी भाभी को खिलाइए और फिर भाई को खिलाइए। अगर आप ऐसा कर पाती हैं तो भाभी के साथ आपका अटूट रिश्ता बन जाएगा। तीसरी चीज जो आप कर सकती हैं वो ये कि भाभी की फोटो अपने घर में नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में लगाइए और इसको अपनी मदर के यहाँ से चावल लाकर अगर उसमें डालकर रखते हैं तो भाभी आपके साथ माँ जैसा व्यवहार करने लगेंगी। इन रेमेडीज को ट्राई करके देखिए।
चलिए शो के अंत में आपको सावन के सोमवार का पांचवा महा उपाय बताते हैं। क्या किसी अनहोनी का डर आपको सताता है? कोई फियर साथ में लेके चलते हैं? शिवलिंग पर आंवला और आंवले का रस चढ़ाइए, डर से मुक्ति मिल जाएगी।
Family Guru. साकार करें सपने अपने।